हिसा हिए घाइज वेल्कम टू ग्रेड ओग्रेड्ट तो आज का टोबिक आज का टोप्यक प्रस्थी खाली रहेंगे उसमें भर के ऱ्सके बाद गिंच़ से छाल्क्यूसी करते हैं का यूसे हो सब मैं बता हो कि यह शुक्राइब की सिर्श sound जो आपके लिए बहुत ज्यादा है लोगे कि यह लोगी उसके लिए अपने को डेफिनेशन समझना पड़ेगा कि इंडेक्स नमबलेफुल क्यों है तुछ ख्यान देना इंडेक्स नमबल का डेफिनेशन क्या है इस परसेंटेज रेश्यू विच मेंजर्ज दा एवरेज चेंज अव सेवरल वरियेबर बिवें तो डिफरेंट टाइम प्लेस और सिचुएशन में इफ्यू हव तो कंपेर एवरेज चेंज आप तुम्हारे पास वरियेबल यह जैसे प्राइस प्राइस कॉंटिटी या वैल्यू अगर तुम्हारे पा ना है तो उसके लिए हम लोग किसका यूज लेंगे इंडेक्स नमबर के उसका यूज लेंगे इंडेक्स समझ गया और एक ओल डेफिनिशन है जो फुड़ा छोटा है इडी जमीजर वीच मेंजर्ज दचेंज इंसे सम कॉलिटी विच वी कैन नॉट अब्जाव डिरेक्ल प्राइस चन्ज हो रहा है ति सब्सक्राइब द। आफाल जो चीजे ड्रीक्ली ऑबजाव नहीं की जा सकती हैं उनको मेजर करने का काम इंडेक्स ब्रकता है इतना समझ गया रहेगा इस अ इंडेक्स नमबर के थ्री टाइप है प्राइज इंडेक्स नमबर कॉंटिटी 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 इंडेक् और हम लोग combine change निकालतें किसका किसका combine change price और quantity का आयोब समझ गया रहेगा नहीं समझा रहेगा तो पीछे एक बार जाके आप दो देख सकते टर्मिनलोगी ओके बेस पीरियेट करेंट पीरियेड बेस पीरियेट करेंट पीरियेट मतलब क्या होता है है बेस पीरियेट मतलब जिससे हम compare करते हैं चेंज करेंट पीरियेट मतलब क्या जिस पीरियेट का हम लोग change निकालते जैसे अपने पास है 1990 और 1991 1990 और 1991 तो 1990 से हम लोग अगर compare कर रहे हैं 1991 में क्या changes हुए हैं हम लोग तो 1990 से compare कर रहे हैं तो 1990 अपना क्या रहेगा बेस पीरिट रहेगा 1991 अपना क्या रहेगा करेंट पीरिट रहेगा समझ गया अभी इसके अधम लोग क्या करते क्या विवेसट रहेंगे में नहीं समझे रहेंगे क्या होगा तुम्हें संब्स करने में प्रव कूंकि हम आण ङूंस वार कंवह संवेट नहीं करिशन के इस Hundreds Hind तो तुम्हें नूटिचन आना चाहिए तो देहन देना तो P0 Price in the Base Year price of the commodity in Base Year के लिए P0 है Q0 quantity in Base Year क्योंके मतलब quantity consume कितना है Base Year में इसके बाद quantity consume sold purchase इसके बाद P1 Price in current year Q1 quantity consume sold purchase in current W is the weight assign मतलब क्या weightage कितना दिया रहेगा वोके particular commodity को कितना वेटेज रहेगा ओके वो कैसे वो किसे डीनोट करेंगे डबलू से डीनोट करेंगे इसके बाद Capital I Capital P Capital Q Capital V ध्यान देना यह सारे के सारे स्मॉल है पी क्यू पी क्यू डबली सारे के सारे क्या है स्मॉल है बड़ यह सब कैपिटल हो के Capital I is price related price related मतलब क्या कि current year और बेस यह देखो पीवन पीजिरो current year और बेस यह ओके करेंट यहर और बेस यह के प्राइज में क्या relation है वो मतलब फीवन पीजिरो से बड़ा है कम हुआ है क्या changes हुए है वो अपने को बताएगा प्राइज रिशे क्या लाए ओके P , valid price index number for the current year , , कि मcktमें दूसरा मतलब डिखाट में current year यह यहें इंडेक्स नमबर बताएगा मतलब यह Voilà zealand बताएगा प्राइज इंडेकस नमबर और दा गरेंट इर विटत रिस्पेक् टू बेस similarly q01 quantity index number for the current year with respect to base year और v01 value index number for the current year with respect to base year तो आई होब तुमको जो भी मैंने introduction दें index number का समझा रहे अगर तुमको यह वाला जो वीडियो अगर तुमको यह नहीं समझेगा तो आगे जो भी मेरे वीडियो आने वाले types of index number के वो तुम्हें नहीं समझ में आगे अगे अगर तुम्हें तर्मिनलोजी notation के related कुछ भी ड्राउट रहेगा तुम comment section में mention कर सकते हो plus contact भी कर सकते हो okay thank you for watching this video